बिस्मिल्ला हर्माले रहीम, असलाम उलेकूं, वेलकम बैक टू माई चैनल, कैसे हैं आप सब उमेद करती हूँ कि आप सब खुश होंगे, आपाद होंगे, अलामदलिल्ला हम भी अच्छे हैं, और ये सुबा का वक्त है, और मेरा चाय नास्ता हो चुका है, चाय हो चुकी है और अब हम किचन साफ करने लगे है, तो सोचा कि अपने वीडियो की शुरुआत कर ली जाए, और रोज रोज चाय से शुरू करके आपको भी च्या बोर करना, तो सोचा कुछ दिफरेंट, आप थोड़ी किचन की क्लिश हो जाए, और आप तो बहुत सारा काम है, कुछ गर बजार भी जाना, मारे हम मंगल की बजार लगती है, अनाज वाली, और मैंने कल के वीडियो में बताया भी था, कि मेरी ग्रॉसरी कुछ खतम हो रखी, जिदिन कुफते की रेसिपी गई थी, तो इंशालला ताला, आज जो है, बहुत से काम रिप्टाने है, तो आज वीडि का पूरा रूटीन लिए पाईए, तो फिर से की रिपेस्ट, जो मेरे नए वीवर्स हैं, वो मेरे चैनल को लाइक करें, शेर करें और सस्क्राइब करें, बेल को जरूर प्रेस करें, ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबको मिल सकें, तो अपनी मुहबबत इसी तरह बनाए रखिएगा, ऐसे दिन मर के पाकी काम निपटते रहेंगे, और आज हमको मलाई भी कठा करके रखिए हुई है, और उस मलाई से घीर भी निकालना है, आज बहुत सारे काम है, देखिए कौन-कौन से काम कर पाते हैं, कौन-कौन से काम निकाहिएे, और सही बात है, जब हम सबकी अश्लाइट खराब हो जाती है, तो बहुत से काम ऐसे होते हैं जो हमने करने होते हैं, लेकिन वह काम घिली मेतर्य्य हो जाता है, और इस तरीके सी होता है जो हम आपके साथ अभी शेर कर रहे हैं। आपके बच्चों को बहुत पसंदाने वाली है। तो भी हम बताते हैं की उसको हम कैसे बनाते हैं। देखेW 시 देखे तावा मैं चढ़ा दिए है। यह शककत ही है।ors देखे it कैसे बनाते हैं। पहले हम इस ब्रेट के उपर मलाई को लगा लेंगे और फिर ताबे पे चड़ा देंगे और उसके बाद उसमें चीनी ऐसे डाल देंगे और येकीन मानिए ये बहुत जबरदस्त आप टीफिन में बच्चों को दे सकते हैं और छोटी मूटी पूर भी बच्चों को लगी हो तक पर आते सकते हैं तो चलिए बनादा शुरूर सकते हैं देखिए मने मलाई लगा लिए और इसके उपर ऐसे करके शकर जो है जितना मीठा आपको रखना अपने हिसाब से कर लीजे और इसको अब ऐसे उठा करके इसके ताबे पे डाल दीजे और आप देखें केक मेंने कर mail कर Gospel कर लाँय। इसी तरीके से ये सारी बनावी है। अब तक बटोसточ मे ये दबरदस्त तरीके से तयार है इस शाही टोस्ट समझ ज़ेगी जैसे शाही टुकुडह का टेस्ट होता है τοीकрист .ुलफ वैसे ही होता है और आपके बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाला इस तरीके से जो बच्ची भी मलाई होती है उसको प्रेट के उपर लगा करके और उसके उपर तक्रीवन हाफ टीस्पून शकर स्प्रिंकल करके और इसको ऐसे ही सेख दीजिए और जब एक तरफ से सीच ज आप इस तरीके से पना के ज़रूर देखिएगा इन्शाला ताला आपको बहुत पसंद आने वाला है तो देखिए हमारे जबर दस्त इसे शाही मीठे वाले फ्रेंच टोस्ट मलाई वाले तयार हैं और आप इस रेसीपी को बना के देखिएगा ज़रूर बच्चों को तो जादा ही पसंद आने वाली है तो चलिए इस नाष्टे को अपने चोटे बेटे को कराया जाए और अगर उसने अपना फीडबेक दिया रिव्यू इसका दिया तो आपके साथ जरूर से जरूर शेयर करेंगे तो इस रेसिपी को बनाएगा जरूर वीडियो में बने रहीएगा चलिए इस नाष्टे को करा के पिर आप से आगे मिलते हैं तो देखिए नाष्टा लेकर के हम आ गए हैं और अब इनको कैसा लगा अभी आपको इशारे से बताएंगे तो आप बताईए आरे कुछ लबजों में भी बयान कर दीजे तो इनको शरम लग रही है आज पता नहीं क्यों तो इनको अच्छा लगा है तो ठीक है चलिए महनत सुआरत हो गई तो हमने सोजा कि यह शूट हो रहा है लेकिन नहीं तो देखिए हमने थोड़ा सा इसमें दो टीस्पून तेल डाला था और थोड़ी सी चिली फ्लैक्स और एक अदब क्याज है और यह देखिए कल हमने चट्मी पीस के रख लिया था जिसमें जो हरा लस्तन आता है वो और लेक्ट नमार्टा हरी निया और त्याज जिस आई हम पही सब बगार लेंगे और प्याज को हमें बिल्कुल लाली करना इसको बस ट्रांस्पैलेंट करना है इसका कलर नहीं चांज होना चाएए तो जब यह ट्रांस्पैलेंट हो जाएगा तो इसके अंदर हम पीसी हुई चट्नी को शामिल कर देंगे, तो देखिए, ट्रांस्पैलेंट हो गई है, अब इसमें के अंदर हम चट्नी है, वो डाल देंगे, और इसमें नीबु भी हम निचोड देंगे, तो मेरा बेटा जो है, वो निचोड दा रहा है, और इसको अच्छे हम चला देंगे, और नीबु डालने से चट्नी का जो जायका होता है, वो दो बाला हो जाता है, और आप इसको इसकी भी कर सकते हैं, अगर आप नीबु नहीं डालना चाहें, तो और तक्रीबन इसको अब हम 6-7 मिनट भोल लेंगे, ताकि चट्नी हमारी अ को जाए, और यह बहुत ही अच्छी लगती है, जब इसकी में बघार लग जाता है, तो यह पेसन की रोटी के साथ बहुत अच्छी लगती है, लेकिन मेरी ग्रोसरी खतम हो रखी है, अज हमारे अम अंगल की बजार है, तो आज इंशाओला तलम बजार जाएंगे, जो जो समान खतम हुआ रखा है वह सब लेकर हम आएंगे और अपनी ग्रोसरी भी आप के साथ शेयर करेंगे तो इसको जो खाई जाएगी वह गेहूं की रोटी के साथ थोड़ी सी मोटी बना लेंगे तो अलम्दुलिल्ला नाश्ता हमारा तयार हो जाएगा तो वह जो मीथे वाले चटनी बेहत पसंदो मेरे बड़े वाले की तो प्रेवरेट है बहुत जादा लेकिन वह बेसन की रोटी के साथ खाता है तो वह कह भी रहा है कि जो मौले में पर्चून की दुकान है वहां से ले आओ तो देखते हैं अगर बेसन आ जाएगा तो रोटी बन जाएगी नहीं जो घर का गीवू का आटा होता है उसी से काम चल जाएगा तो तकरीवन इसको फुनते वे 6-7 मिनट हो चुका है गया इसको हम आप कर देते हैं और हमारी मज़ेदार लजीज चटनी तयार है देखिए मेरा दूसरा पार्सल भी आ गया है और यह भी बच्चों के ही कपड़े हैं क्योंकि हमारे जो खालाजाद भाई हमने बताया हुआ है कि उनके यहां बेटा पैदा हुआ है तो उसी के लिए कुछ शॉपिंग हमने की थी तो हमने उसके लिए ओल्लाइन कपड़े म तो यह हमें मिला है तकरीबन 300 में उन्होंने 5 सूट बताये थे और इसको खोल कर देखते हैं कि इसमें 5 पीस है कि नहीं है तो अब गर्मी आ चुकी है तो इसलिए हमने गर्मी किसाफ से उसकी शॉपिंग किये क्योंकि वह बेबी बॉए है तो माशायल्ला कपड़ा दो बह चाहिएगा दो तीन चार पाँच और सच में हमारा दिल खुश हो गया है बहुत ही अच्छा कपड़ा है बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही प्यारा यह देखिए यह गर्मियों में पहन करके और उसके पर बहुत अच्छा भी लगेगा क्योंकि बहुत क्यूट सा बेबी है अगर हम जाएंगे जब अपनी खाला के घर तो तो इन्शालला ताला उस बच्चे की पिक आपके साथ जरूर शेयर करेंगे और देखिए कितना अच्छा लग रहा है लगाना आपको जबरदस्त तो यह 300 में पांच जोड़ी सूट कोई बुरे नहीं है तो कमेंट सेक्चन में बताइएगा जरूर कि मेरी ओनलाइन शॉपिंग आपको पैसी लगी अगर आपको भी इसका लिंक चाहिए होगा आपको एक अपड़ सकते हैं तो चलिए तो चटनी हमारी लगभग तयार है और यह देखिए मोटी रोटी बना रहे है तो पस ऐसे ही आज करनाचता रहा चटनी और रोटी तो देखिए हम रोटी को ऐसे करके गैस के ओपर सेख लेंगे लाल-लाल सी क्योंकि यह थोड़ी सी करी होती है तभी अच्छी लगती है तो देखिए चटनी रोटी का नाच्ता तयार है आज का नाच्ता मारा देशी नाच्ता है तो बस आज का वीडियो मेरा यही तक की था और जो मेरे नए वीवर्स हैं मेरे चैनल को सस्काइब कर लें लाइक कर लें फैमिली फ्रेंड में शेयर कर लें बेल को ज़रूर प्रे आप सबको मिल सके दूआ में याद रखिएगा अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में आला पीस आप सारा ख्याल रखिएगा झाल झाल